सेंट्रल गवर्नमेंट ने NaBFID को एक Public Financial Institution के रूप में रिकॉग्नाइज किया है या फिर नोटिफाई किया है। क्या है ये इंस्टीट्यूट, किस काम में आता है, क्यों इतनी इंपॉर्टेंस इसकी है, सब कुछ हम डिटेल में समझेंगे आज के इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक जरूर करिए। इस तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस तरह की बहुत सारी वीडियोस मैंने बना रखी है, करंट अफेयर जनरल अवेयरनेस की पूरी प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट को खोलेंगे तो सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस न्यूज़ की कि ये जो NaBFID है, जिसका फुल फॉर्म है National Bank for Financing Infrastructure and Development. Full form बहुत इंपॉर्टेंट होता है, याद रखने वाली बात है। इसको Public Financial Institution का दर्जा दिया गया है अंडर Companies Act में। अब ये जो डेजिग्नेशन है या फिर ये कह दीजिए ये जो नोटिफिकेशन है, ये जारी किया गया 10 सितंबर को Corporate Affairs Ministry के द्वारा, rbi के द्वारा कंसल्ट करने के बाद। तो ये जो NaBFID है, अब इसे पीएफआई का स्टेटस मिल चुका है। मतलब ये है कि अब ये पब-, अभी तक ये जब ओपन हुआ था तब ये पब्लिक नहीं था, प्राइवेट ही इस तरीके से काम कर रहा था। लेकिन अब ये Public Financial Institution बनने के बाद ये जो लार्ज स्केल के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट इंडिया में होते हैं उनके लिए एक वरदान साबित हो सकता है ये, क्योंकि इसका पूरा उद्देश्य ही है कि इंडिया में जो बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, रोड के हो गए, कंस्ट्रक्शन वाले हो गए, जैसे डैम्स वगैरह बनाने हैं या फिर इस तरह का और कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स करने होते हैं, तो जिसमें बहुत लंबा समय लगता है जिसको बनने में, और उसके बाद उससे रेवेन्यू आने में बहुत समय लगता है, इस तरह के प्रोजेक्ट्स के लिए ये जो इंस्टीट्यूट है काम करेगा, उसे ये जो पैसा है, लोन है, वो उपलब्ध करवाने का काम करेगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि इसका जो फॉर्मेशन है और इसका पर्पस क्या है। एक शॉर्ट में तो मैंने आपको बता ही दिया। तो NaBFID को 2021 में इस्टेब्लिश किया गया था National Bank for Financing Infrastructure Development Act के द्वारा, और फिर इसने दिसंबर 29 2022 से अपना काम करना शुरू कर दिया है। और अब आपको पता है 2024 में इसे पीएफआई का दर्जा भी मिल गया। इसका ऑब्जेक्टिव है address long standing gaps in long term financing infrastructure project. जो लॉन्ग टर्म financing होती है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में, उसमें जो गैप आता है, क्यों गैप आता है? क्योंकि जो ट्रेडिशनल बैंक्स हैं, जो हमारे पब्लिक सेक्टर के हों चाहे प्राइवेट सेक्टर के बैंक्स हैं, तो वो क्या करते हैं कि वो ऐसे लोन पे ज़्यादा प्रेफर करते हैं जो बहुत लंबा समय ना ले और इतना ज़्यादा पैसा इन्वॉल्वमेंट ना हो, और जो पैसा वापस आता है उस लोन पे उसमें ऐसा लंबा गैप ना हो। मतलब ऐसा समझिए कि जैसे एक कोई बहुत बड़ा सा डैम बनना है जिसके लिए financing करी गई है, तो उसका जो पूरा पीरियड है, या फिर एक बहुत बड़ा सा एक्सप्रेसवे बनना है तो उसकी financing करी गई है, लेट से उस पर financing है 20 साल की कि 20 साल का ये लोन है, लेकिन ये जो पैसा है ये आने में अभी 10 साल लगेगा। मतलब 10 साल के बाद जो है पैसा कटना शुरू होगा। कहाँ से? जो जब ये एक्सप्रेसवे लाइव हो जाएगा तो जो प्रॉफिट कमाएंगे उससे पैसा आएगा। तो ये बैंकों का जो ये लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड है ना, जेस्टेशन पीरियड का मतलब यही है कि जब से वो प्रोजेक्ट शुरू हुआ उसके बाद कब से वो रेवेन्यू जनरेट करता है। तो ये कई बार ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें ये जेस्टेशन पीरियड लंबा होता है, तो बैंकों को लगता है हमारा पैसा फंसा हुआ है, फिर उसको कुछ कर भी नहीं सकते, तो इसलिए वो अवॉइड करते हैं इस लंबे लंबे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें पैसा लगाना। और ये भी डर रहता है कि जब ये कोई बहुत बड़ा अमाउंट का प्रोजेक्ट होता है और बहुत लंबा प्रोजेक्ट होता है तो उसमें हाई रिस्क भी होता है। ऐसा देखा गया है कि इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो सस्टेन नहीं हो पाते हैं, या फिर सरकारें बदल गई, फिर सरकार की नीतियां बदल जाती हैं तो बीच में ही प्रोजेक्ट ऐसा रुक गया। तो इस वजह से ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं जो ट्रेडिशनल बैंक हैं उनको फाइनेंस करने में थोड़ा उनको हिचकिचाहट होती है। तो इस वजह से लंबे लंबे प्रोजेक्ट्स या बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं वो तय समय में बन नहीं पाते हैं, फाइनेंस की वजह से रुके रहते हैं, सरकार का दखल होता है, फिर कुछ काम शुरू होता है, तो ऐसे ये चलता है। इसी वजह से टाइम जो लाइन होती है वो हमेशा शिफ्ट होती रहती है आगे की तरफ। तो NaBFID एक DFI होने वाला है, मतलब डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन होने वाला है। इंडिया में इस तरह के DFIs कई सारे हैं, जिसमें से अब एक NaBFID भी हो चुका है। तो इसका काम ही है Infrastructure के प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करना, ताकि जो इस तरह के प्रोजेक्ट्स हैं लटके नहीं, साथ ही साथ जो कॉमर्शियल रिटर्न्स हैं रेगुलर बैंक्स की तरह वो भी काम कमाना। मतलब ऐसा नहीं कि दानदारी या धर्म वाला काम ऐसा चल रहा है कि हमने लोन बांट दिया, चुकाओ चाहे ना चुकाओ, पैसा भी कमाना है उनसे, लेकिन इस तरह के प्रोजेक्ट को पैसा देना भी है। तो ये जो NaBFID का एम होगा, लॉन्ग टर्म के, शॉर्ट टर्म के ऐसे छोटे छोटे लोन नहीं देगा, लॉन्ग टर्म के नॉन रिकोर्स फाइनेंस करना। नॉन रिकोर्स फाइनेंस का मतलब यही है कि अगर मान लीजिए जब फाइनेंस किया जाता है किसी भी प्रोजेक्ट को, तो नॉन रिकोर्स फाइनेंस का मतलब होता है कि उससे जब पैसा रिकवर होगा तभी होगा जब वो प्रॉफिट कमा रहा होगा। मतलब अगर प्रॉफिट नहीं कमा रहा है वो प्रोजेक्ट या प्रॉफिट नहीं बना रहा है तो ऐसा नहीं होगा कि उसको बेच करके कहीं अपना पैसा रिकवर कर पाएंगे। तो ये नॉन रिकोर्स फाइनेंस होता है, प्रॉफिट से ही पैसा वापस आता है। तो इसीलिए बैंक भी इसमें थोड़ा हाथ डालने से डरते हैं कि यहाँ पे तो हमारा ऐसा होगा नहीं कि नॉन रिकोर्स फाइनेंस है कि मान लो डैम नहीं बना तो हम बेच देंगे डैम किसी और को पैसा रिकवर, ऐसा नहीं हो सकता इसमें। इसीलिए बैंक जो ट्रेडिशनल होते हैं उसमें हाथ डालने से डरते हैं। ऐसा नहीं कि मिलता ही नहीं है लोन, नहीं मिलता तो इतना अभी तक तो ये इंस्टीट्यूट था नहीं, कहाँ से सारी चीज़ें सस्टेन हो रही थी, देते हैं लेकिन इतना फ्रिक्वेंट और इतना ज़्यादा उसमें will power नहीं होता है। तो ये जो NaBFID है ये कॉमर्शियल बैंक्स की तरह डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता है पब्लिक से, जैसे SBI हो गया, ICICI हो गया, इस तरह के जो बैंक्स हैं ये पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं। हम और आप जा करके वहाँ पे सेविंग बैंक अकाउंट FD करते हैं, वही पैसा एक्यूमुलेट होता है, फिर वो किसी को लोन पे देते हैं। तो इसमें जो NaBFID है ये पब्लिक से पैसा नहीं लेगा। तो आपके सामने ये सवाल आएगा तो इसे पैसा मिलेगा कहाँ से आगे लोन पे देने के लिए? तो इसे पैसा मिलेगा गवर्नमेंट की बोरोइंग से, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिलेगा फंडिंग का, उसके साथ साथ बॉन्ड इशुएंस भी ये करेगा, मतलब अपनी तरफ से बॉन्ड ये निकालेगा और उन पे जो गारंटी होगी बैंक की होगी कि मतलब ये बॉन्ड ऐसा नहीं होगा कि आगे चल करके बाउंस हो जा रहे हैं, तय समय पे नहीं मिल पाएंगे तो कैसे यहाँ पे लोगों को पैसा मिलेगा। गवर्नमेंट की गारंटी होगी कि बॉन्ड को बाउंस नहीं होने दिया जाएगा, अगर ऐसा होगा तो हम गवर्नमेंट उसका पैसा देती है।
तो ये इस सब की इस तरह से ये फंडिंग उठाएगा। इसके साथ साथ अभी मैं आपको आगे यहाँ पे और बताऊंगा कि ये मल्टीलैटरल जो बैंकिंग है वहाँ से पैसे ये जो बोरो हैं वो करेंगे। तो ये जो इंस्टीट्यूट है सिर्फ इन फाइनेंस Infrastructure के लिए नहीं है, बल्कि इंडिया का जो बॉन्ड और डेरिवेटिव मार्केट है ना, उसको भी बूस्ट करने के लिए इसको लाया जा रहा है। जैसा कि इसका काम यह है कि जो पैसा ये बोरो करेगा ये बॉन्ड इशुएंस के थ्रू करेगा, तो इससे जो बॉन्ड या डेरिवेटिव मार्केट से है उसमें भी बूस्ट आएगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि इसे रेगुलेट कौन करेगा, किसकी किसके नियंत्रण में है, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये सवाल हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसे rbi रेगुलेट करेगा, और कैसे रेगुलेट करेगा? जैसे बाकी के आई फाइज को करता है, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो है, जैसे एग्जिम बैंक हो गया, तो जितने आई फाइज हैं, NaBFID हो गया, उनको जैसे रेगुलेट करता है वैसे ही इसको भी उसी के तहत रेगुलेट करेगा अंडर सेक्शन 45L और 45N जो rbi एक्ट 1934 का है उसके तहत। सरकार का इस पर रेगुलेशन और सुपरविजन नहीं होगा, rbi करेगा। लेकिन इसमें जो हिस्सेदारी है वो 100% गवर्नमेंट की है, इस पे rbi की हिस्सेदारी नहीं है। अभी तक 100% जो स्टेक है वो गवर्नमेंट का ही इसमें लगा हुआ है। तो NaBFID का जो ऑपरेशन है वो मतलब अगर देखा जाए तो उसको अपनी जो डेवलपमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसको भी पूरा करना है, साथ ही साथ कॉमर्शियल जो नॉर्म्स हैं या जो कॉमर्शियल उसका जो एक ऑब्जेक्टिव है उसको भी पूरा करना है, दोनों को बैलेंस में लेकर के चलना है। इसी के लिए भले ही इसमें 100% स्टेक गवर्नमेंट का है, इसमें ये व्यवस्था है कि इसके कम से कम आधे जो मेंबर्स होंगे वो नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होंगे। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स इसमें काफ़ी सारे हैं, मतलब ऐसा नहीं कि सरकारी कर्मचारी ही केवल इसमें डायरेक्टर बनेंगे, हैं इसमें डायरेक्टर सरकारी कर्मचारी भी, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे जो एक्सपर्ट्स हैं अपनी अपनी फील्ड के, उनको यहाँ पे हायर किया जा रहा है। अभी मैं आपको पूरा इसका बोर्ड का स्ट्रक्चर दिखा दूंगा, कौन इसके चेयरमैन हैं, कौन इसके एमडी है, तो आपको समझ में आएगा। इसके एक की एडवांटेज में ये भी है कि ये सिक्योर करेगा लो कॉस्ट फंड, मतलब कि जो फंड ये लेकर के आएगा वो लो कॉस्ट होगा। लो कॉस्ट होने की वजह से होगा क्या कि अगर ये गवर्नमेंट से कहीं से भी फंड इसको प्राप्त हो रहा है पाँच परसेंट पे, लेट से केवल एग्जांपल के तौर पे पाँच परसेंट पे इसे खुद फंड प्राप्त हो रहा है, आगे अगर ये इसे आठ परसेंट पे भी लोन पे देगा तो बहुत कॉम्पिटेटिवली ये तीन परसेंट कमाएगा भी, और जो रेट होंगे बाकी जगह से वो भी बड़े ही कॉम्पिटिटिव होंगे। बाकी के जो बैंक्स हैं जहाँ से लोग पैसा ला रहे होंगे अपने फंड के लिए, उनसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव ये रेट पे करेगा। तो लोग यहाँ पे आकर के जो लोन है उसको भी लेंगे। अगर यही ये लोन मान लीजिए कि बाकी जो बैंक हैं उनके जो लोन की रेंज है या परसेंटेज है वो दस से बारह परसेंट के बीच में है, और ये कह रहे हैं कि हम लोन दे देंगे लेकिन हम तो बीस परसेंट पे लोन देंगे, जाहिर सी बात है इनके पास कोई नहीं आएगा, क्योंकि जब एक हज़ारों करोड़ या लाखों करोड़ का प्रोजेक्ट होता है तो उसमें एक एक परसेंट क्या पॉइंट वन परसेंट भी मैटर करता है। तो ऐसे में बहुत कॉम्पिटेटिव रेट ये दे पाएंगे, क्योंकि सिंपल सी बात है, गवर्नमेंट की गारंटी है, जो बॉन्ड निकालेंगे उस पर भी रहेगी। तो इनका जो एबिलिटी है कि लो कॉस्ट फंड को सिक्योर करने की वो अच्छी है, जिस वजह से आगे चल करके और ज़्यादा इनका जो लोन पोर्टफोलियो है बढ़ने की उम्मीद है। जो मैं आपसे आगे कह रहा था कि ये मल्टीलेटरल जो डेवलपमेंट बैंक्स हैं वहाँ से भी ये बोरो कर सकते हैं। जैसे अगर कोई बैंक चाहे जा करके वो सीधे वर्ल्ड बैंक से लोन ले सकता है क्या? नहीं। वर्ल्ड बैंक से अगर लोन लेना है तो सरकार लेगी जा करके, है ना, सरकारों को मिलता है लोन, स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को। लेकिन ये जो NaBFID है, ये चाहे तो ये ADB से भी लोन ले सकती है, वर्ल्ड बैंक से भी लोन ले सकती है, इस तरह के जो भी डेवलपमेंट बैंक्स हैं उनसे ये लोन सिक्योर कर सकती है आगे किसी Infrastructure प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने का। आप अगर करंट अफेयर पढ़ते होंगे तो आपको ये भी पता होगा कि जो ADB और ये वर्ल्ड बैंक वगैरह इस तरह की संस्थाएं हैं, ये लोन अगर किसी को देती भी हैं तो इसलिए नहीं देती हैं कि जाके पक्का मकान बनवा लो दस लोग, ऐसे नहीं। ये एक Infrastructure को सपोर्ट करने के लिए ही लोन देती हैं कि रोड की व्यवस्था अच्छी हो जाए, जो पेयजल की व्यवस्था है किसी स्टेट में किसी शहर में अच्छी हो जाए, रोड कनेक्टिविटी के साथ साथ जो प्लेन कनेक्टिविटी है वो अच्छी हो जाए, इस तरह की व्यवस्थाओं के लिए लोन दिए जाते हैं। तो जब डायरेक्ट इंडिया के पास अब इस तरह की पीएफआई ही है तो ये जो वर्ल्ड बैंक एडीबी है उनसे डायरेक्ट लोन दे करके आगे ये फंडिंग कर सकता है, तो लो कॉस्ट लोन होगा और इनके जो जो लोन के कह सकते हैं जो टर्म्स होते हैं थोड़ा फ्लेक्सिबल होते हैं, सिंपल होते हैं, पीरियड यहाँ पे लंबा मिल जाता है, तो अच्छी बात ये रहेगी इसके लिए। फिर अगर हम बात करें NaBFID की, जो मैं आपसे कह रहा था, तो इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, National Bank for Financing Infrastructure and Development. इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स अगर आपने सुना होगा तो मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर। चेयरमैन इसके कौन है? केवी कामत। केवी कामत का नाम आपने सुना होगा, ये आईसीआईसीआई के हेड रहे थे। उसके बाद ये अगर आपको पता हो ब्रिक्स जो कंट्रीज़ हैं उनका जो बैंक है एनडीबी, न्यू डेवलपमेंट बैंक, तो उसके पहले प्रेसिडेंट केवी कामत बने थे 2015 से 2020 के बीच में। उसके बाद ये फिर रिलायंस के साथ भी थे और अब इनको चेयरमैन बनाया गया है किसका? NaBFID का। तो मतलब ऐसा कह सकते हैं कि बहुत काबिल हाथों में अभी इसकी चेयरमैनशिप है। फिर इसके मैनेजिंग डायरेक्टर की अगर बात करें, इसमें सीईओ नहीं होंगे, मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे। वो कौन है? तो ये है राज किरण राल जी। ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी थे, अब ये NaBFID में पहुंच चुके हैं। तो वैसे तो अगर पूरा देखेंगे ना तो कई सारे इसमें इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स भी आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो इतना ही है। अगर हम कंक्लूजन की तरफ चलें तो हम यही कह सकते हैं कि इंडिया का जो एक लक्ष्य है कि उसे पाँच ट्रिलियन की Economy बनना है 2025 तक, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया का जो Infrastructure सेक्टर है वो बहुत मजबूत हो और उसको प्रॉपर जो फंडिंग है वो प्रोवाइड हो सके। इसके लिए जो NaBFID है इसका रोल बहुत क्रूशियल होने वाला है। तो NaBFID की अगर बात करें तो इसका खुद का जो एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि 2025 मार्च तक हम 2 लाख करोड़ के जो लोन बुक है, मतलब जो इनकी लोन बुक है उसमें 2 लाख करोड़ रुपए के लोन सैंक्शन कर देंगे और उसमें से भी 1 लाख करोड़ के जो लोन है वो हम डिसबर्स कर चुके होंगे 2025 तक। तो ये अभी से इनका लक्ष्य अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बड़ा दिख रहा है और ये पॉसिबल भी है इसका होना अगर सब कुछ चीज़ें सही रहती हैं, क्योंकि जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है अगर उसको आप ध्यान देंगे तो आने वाले समय में 111 लाख करोड़ के जो प्रोजेक्ट हैं वो अभी इस पाइपलाइन में चल रहे हैं। मतलब सोचिए कितनी बड़ी संभावना है, इस पाइपलाइन में 111 लाख करोड़ के प्रोजेक्ट अभी हैं जो एक एक करके धीरे धीरे करके रिलीज होंगे। हालांकि जब इसका ये पूरा प्रोग्राम था तो उसमें rbi के जो डिप्टी गवर्नर हैं एम राजेश्वर राव, अगर आपने नाम सुना हो, उन्होंने इस बात पे फोकस किया कि NaBFID को गवर्नमेंट के ऊपर रिलाई करने की जगह सेल्फ रिलायंट होने की ज़्यादा ज़रूरत है, मतलब अपने पैरों पे खड़े रहने की ज़रूरत है। शुरुआत में इन्हें फंडिंग जो मिलेगी वो तो ठीक है, लेकिन उनका एक जो मेजर कंसर्न था कि आज तक जैसे बहुत सारी डी एफ आईज आई हैं, आई हैं, कुछ चल रही हैं, कुछ बंद हो गई हैं, तो उनके सक्सेसफुल ना होने के पीछे रीज़न एक ये था कि जब अपना फंड लग नहीं रहा है तो जो पोस्ट डिसबर्समेंट के बाद जो मॉनिटरिंग होती है, क्रेडिट मॉनिटरिंग, कि जिस चीज़ के लिए पैसा दिया गया वो वहीं पे लग रहा है, जिस वजह से दिया गया, जितनी प्रोग्रेस पे दिया गया, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, वो प्रॉपर नहीं हो पाती है और इस वजह से जो पैसा लगता है फिर वो डूब जाता है, फिर वो अपना तो अपनी जेब से तो जा नहीं रहा, वो गवर्नमेंट की तरफ से फंडिंग आ रही है। इस वजह से डी एफ आई सही से काम नहीं कर पाती हैं और यही इनका कह सकते हैं एक तरीके से इनको इन्होंने चेताया भी कि आपको सेल्फ रिलायंट होना होगा, मतलब अपने पैरों पर खड़ा होना होगा। जो पहले फंडिंग मिल रही है उसका सही इस्तेमाल करने के साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा क्रेडिट मॉनिटरिंग भी करनी पड़ेगी, ताकि जो आप इन्वेस्टमेंट जो आप लोन दे रहे हैं उस पर जो रिटर्न है वो भी आपको प्रॉपर टाइम पे मिलना शुरू हो। और फिर आपको एक कह सकते हैं जब बाहर से आपने लोन दिया है फिर पैसा वापस आ रहा है आपके पास, तो आपके पास भी एक पूल ऑफ फंड इकट्ठा होगा जिसे आप और फिर आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये उनकी तरफ से बात कही गई थी। बाकी इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आएंगी और ये भी समझ में आ गया होगा कि NaBFID का मतलब क्या है, क्यों इसे बनाया गया और ये पीएफआई बनने का मतलब अब क्या हो गया है। तो इस तरह की अगर इंपॉर्टेंट वीडियोस आप चाहते हैं आपको मिले तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।